हमारे साथ चर्चा में जोड़े हैं पॉलिटिकल स्ट्राटेजिस्ट एके मिश्रा जी एके मिश्रा जी आपका स्वागत है सोरे समचार पर जिस तरीके से खबर अभी सामने आए आपने दिखा ये बड़ी खबर इस वक्की है मिसले माननी चाहरे क्योंकि दो प्रबल दावि क्या समझा जाए कि मिश्रा जी जिस तरीके से हमेशा जो कॉंग्रेस है युवा राजनीती की बात करते हैं युवा चेहरों को प्रमूट करने की बात करते लेकिन अब फिलहाल जो है तजुर्बे को प्राथमिक्ता दी जा रही है यहां पर आमने आपने सही बोला है यह इ आते हैं कि हमारे पार्टी में इंटर्नल मैनेजमेंट नहीं है 2019 के एलेक्शन को अगर आप देखेंगे तो अभी पार्टी में अगर दरार पड़ती है तो यह भी एक गलत मैसेज दाएगा डिफनेटली भारती समाज भारती मतदाता अभी भी मैच्योर्टी को एक्स्पीर जो हर तरीके से एक्सपीरियंस में राजस्थान का अगर देखा जाए और चुकि देखे सरकार बनने के बाद यह भी सबसे बड़ी चुनोती है कि 4-6 महिने का टाइम है इसी में इनको सारे मैजिक दिखाने है तो एक नए आदमी के हाथ में कमान दे कर के कोई भी पार्टी इतने बड़े स्टेट के गवर्मेंन को नहीं चलाना चाहेगी जबकि 2019 का मेन है तो उसके लिए असोग गहलोथ हर प्राइटेरिया से फिट बैठते है और अभी आपने बताया अभी थोड़ा सा डिस्पीट हुआ दस मिनिट के बीतर वो डिस्पीट सॉल्व होने का भी आ जाए कि रहुल गांदी जी का मैसेज आ जाए कि असोग गहलोथ जी को जो है मुक्यमंत्री बनाया जाए तो इस नोट इस्पीट अट ओल ठीक है